शाटर स्पीड, आपिचर और आएसो ये है फोटोग्रफी की कुछ बेसिक्स इन तीनों की यूज और बैलन्स से ही एक अच्छी फोटो बनती है और हर फोटो का मूड सेट होता है ये तीनों ही लाइट को कंट्रोल करते हैं पर साथ साथ में सबका एक अलग साइड बात कर चुके है उनकी वीडियोज आपकी स्क्रीन पर कार्ड पर हैं अब आयएसो की बात करें तो ये कंट्रोल करता है कि आपकor सेंसर कितना सैंसिटेव है लाइट को तो मतलब इसको सिंपल करने के लिए मान सकते हैं कि यह already आपकी फोटो में जो light है उसको थोड़ा बूस्ट करता है नकली वे से तो अगर जहां पर आप फोटो खीच रहे महाँ पर लाइट काफी जादा है नॉर्मल है तो आप उसको जितना कम रख सकते हैं उतना कम रखिए क्योंकि उससे आपके सबसे clean result मिलेगा जितना आप ISO बढ़ाएंगे उतनी आपकी फोटो bright तो होईगी बट उतना ही आप detail loss करोगे और आपकी फोटो में special shadows और जो भी थोड़ी dark areas हैं वहाँ grain बहुत बुरा वाला आएगा और फोटो की quality almost unusable हो जाएगी अब ISO photography की ट्राइंगल का सिर्फ एक पार्ट था और हम cover कर चुके हैं बाकी दोनों पार्ट पहरी की वीडियो में तो अगर इस वीडियो ने help किया दो subscribe कर दो like कर दो आपको पता है क्या क्या करना है और तब तक के लिए ये रही कुछ और वीडियो जो आपको अभी चेक आउट मारनी चाहिए है देव विल हेल्प यू Have a great day